Hello everyone, welcome to Qushyka Education. मैं हूं आपकी एजुकेटर पूर्णिमा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपका मांग का नियम और पूर्ति का नियम, that is law of demand and law of supply. दोनों मीडियम के बच्चों के लिए है। डेफिनेशन में जाने से पहले हम क्या करते हैं, एक छोटा सा इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए, आज से लगभग पचास साल पहले, ठीक है, क्या होता था, जो जेंट्स होते थे, ठीक है, वो क्या करते थे, मोस्टली धोती कुर्ता पहनते थे, ठीक है। और जो औरतें होती थी, ठीक है, लेडीज़ जो होती थी, वो क्या करती थी, आपका मोस्टली घाघरा चोली पहनती थी, क्योंकि उस टाइम में इसी चीज़ की डिमांड थी, इन्हीं कपड़ों की डिमांड थी, इसीलिए ये चीज़ें प्रोड्यूस होती थी, ठीक है। आज के टाइम में जीन्स या फिर जो वेस्टर्न चीज़ें हैं या फिर लेडीज़ जो है सलवार कमीज़ पहनना ज़्यादा पसंद करती हैं घाघरा चोली की बजाय, तो इसीलिए वो चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या पता लगा कि कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ का उत्पादन क्यों होता है, उत्पादन होता है मांग की वजह से, ठीक है, दैट इज़ डिमांड की वजह से। जिस भी चीज़ की डिमांड होगी लोग उसी को प्रोड्यूस करना पसंद करते हैं, ठीक है। पहली चीज़ ये, आपको डिमांड का पता लग गया कहाँ से आई। अब डिमांड किस चीज़ पर निर्भर करती है, ये देखिए डिमांड, ठीक है। ऑटोमेटिकली क्या होता है, अगर किसी चीज़ के प्राइस बहुत ज़्यादा हाई होंगे, बहुत ही ज़्यादा हाई होंगे, तो क्या होगा, उस चीज़ की डिमांड कम हो जाएगी, ठीक है। अगर किसी चीज़ के प्राइस कम होंगे, ठीक है, तो उस चीज़ के जो डिमांड होगी वो बढ़ने लगेगी। फॉर एग्जाम्पल, मैं यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। देखो, अगर जो प्याज है नॉर्मली सब लोग यूज़ करते हैं घरों में, पर कई बार आपने न्यूज़ में देखा होगा, कहते हैं कि जो प्याज के भाव हैं वो आसमान छू रहे हैं, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं, प्याज को ख़रीदना बंद कर देते हैं, तो डिमांड क्या हो गई, कम हो गई। तो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे क्या होता है, प्याज की जो डिमांड होती है वो कम हो जाती है। अगर प्राइसेस कम हो जाते हैं तो लोग फिर से क्या करते हैं, उसको ख़रीदना स्टार्ट कर देते हैं। ये कम ज़्यादा क्यों होते हैं, अभी आती है बात supply की। कोई भी चीज़ के प्राइस क्यों बढ़ते हैं, ठीक है, या तो प्याज की supply कम रही होगी, ठीक है, अगर मान आपकी खेतों में जहाँ पे फसल थी, प्याज की जहाँ पर फसल थी, वहाँ पे वो ख़राब हो गई किसी वजह से, फ्लड आ गया या कुछ भी हो गया, तो यानी कि क्वांटिटी कम हो गई। अब थोड़ी क्वांटिटी है तो लोग क्या करेंगे, अपने आप इस चीज़ के प्राइस घटाने के लिए क्या करेंगे, प्याज के प्राइसेस बढ़ जाएंगे कि अब लोग खरीदें इतने हो गए हैं, ठीक है। थोड़ी चीज़ें हैं, उन थोड़ी चीज़ों को देने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्राइस बढ़ाने पड़ेंगे। अब लोग अपने आप इसको ख़रीदना बंद कर देंगे। तो यही होता है आपका प्राइस का महंगा होना और कम होना। अब प्राइस के प्याज, अब आपको मैंने क्या क्या बताई कि देखो डिमांड बढ़ी तो प्रोडक्शन हुआ, ठीक है। डिमांड किस चीज़ पे निर्भर करती है, प्राइस पे, ओके। ये चीज़ समझ में आ गई। तो अब एक बार सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये देखते हैं कि law of demand क्या है, ओके। अब क्या होता है, कुछ लोग होते हैं जो जिनकी इनकम बहुत ज़्यादा हाई होती है, वो लोग फिर भी प्याज खरीदते हैं, चाहे कितने भी ज़्यादा महंगे हो जाएं, तो इनकम ज़्यादा होती है उनकी। अब ये सब चीज़ें मैंने बताई, I think आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो देखो मांग के, सॉरी, मांग के नियम परिभाषा के अंतर्गत वस्तुओं और उनकी मात्रा, ठीक है, यानी कि गुड्स जो भी चीज़ें बन रही हैं और उनकी क्वांटिटी एवं उनके मूल्य, ठीक है, यानी कि प्राइस के मध्य संबंध की व्याख्या की जाती है, ठीक है। डिमांड ऑफ लॉ में क्या होता है, सॉरी law of demand में क्या होता है, क्वांटिटी, गुड्स एंड प्राइस की बात होती है, इन्हीं के बीच में रिलेशन दिखाया जाता है। बाजार में कोई वस्तु कितनी मात्रा में उपलब्ध है और उसकी कितनी कीमत ली जा रही है, ये सब बातें आपकी लॉ ऑफ जो डिमांड है वो डिसाइड करता है, ठीक है। तो एक बार इंग्लिश वाले बच्चे देख लें क्या होता है। लेकिन इस चीज़ में एक चीज़, बाकी चीज़ें कांस्टेंट रहनी चाहिए, ठीक है। जैसे मैंने आपको कहा कि अगर किसी की इनकम ज़्यादा होगी, ठीक है, तो वो तो खरीदेगा ही खरीदेगा। उस इनकम वाले फैक्टर को कांस्टेंट मतलब स्थिर कर देना है कि भाई इनकम सभी की ऐसे नहीं होगी, हम मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं, हम उन लोगों की बात नहीं कर रहे जो रिचेस्ट हैं, जिनकी इनकम ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप, law of demand states that conditional on all else being equal as the price of good increase, जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा क्वांटिटी डिमांड डिक्रीज, वैसे वैसे जो क्वांटिटी है डिमांड की वो कम हो जाएगी। इसका मतलब जैसे प्राइस बढ़ेंगे वैसे डिमांड घटेगी, ठीक है। और उसी तरीके से अब प्राइस घटते बढ़ते क्यों हैं वो मैंने आपको बता दिया कि कितनी ज़्यादा मात्रा में चीज़ें प्रोड्यूस हो रही हैं। एक बार दोबारा बता रही हूँ, आप लोगों को नहीं समझ में आए तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, क्योंकि ये चीज़ आगे तक इन्फ्लेशन आएगा वहाँ पे भी ये आपका मुद्रास्फीति जो आएगी उसमें भी आपका क्या होगा, ये यूज़ होगा। तो ये कंसेप्ट आपको समझ में आना बहुत बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एक बार दोबारा रिपीट कर रही हूँ, देखो प्रोडक्शन हुआ डिमांड से, ठीक है। डिमांड कहाँ से मेज़र होती है? प्राइस से, ठीक है। प्राइस कहाँ से होता है आपका कि कितनी क्वांटिटी है। अगर चीज़ों की क्वांटिटी कम होगी, ठीक है, और उसी क्वांटिटी को, एक ही चीज़ को बहुत सारे लोग खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, तो दुकानदार क्या करेगा? यानी कि फॉर एग्जांपल, यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ कि आपके पास पाँच टॉफ़ी हैं, ठीक है, और सौ बच्चे खरीदने आ जाते हैं आपके पास दुकान पे, तो आप क्या करोगे? अब बच्चों में तो लड़ाई करवाओगे नहीं, क्योंकि आप क्या करोगे, दिमाग लगाओगे कि मैं एक टॉफ़ी का ना बीस रुपये प्राइस रख देता हूँ, ठीक है, ऑटोमेटिकली आप प्राइस बढ़ा दोगे, ठीक है ना। तो इसी वजह से क्वांटिटी कम होती है जब आपका प्राइस बढ़ता है। तो law of demand में आपको तीन चीज़ें ध्यान रखनी है, ठीक है। क्या? प्राइस, क्वांटिटी, क्वांटिटी मतलब कितनी मात्रा है, मात्रा, मूल्य और मांग, ठीक है। ये हो गया हमारा law of demand, ओके। अब एक बार ग्राफ के थ्रू समझाने की कोशिश करती हूँ। देखो <clears throat> गला अभी भी ठीक नहीं है एक्चुअली, अगर थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस हो रही हो तो एक दो दिन एडजस्ट कर लीजिएगा। ये देखिए, ये प्राइस है, ओके, ये प्राइस वाला ग्राफ मैं आपका ले रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं क्वांटिटी की बात कर रही हूँ। देखो ये क्वांटिटी है, ठीक है। जब इतनी सी क्वांटिटी थी ना हमारे पास, यहाँ तक क्वांटिटी थी, तो देखो इसके प्राइस कितने हाई थे, ठीक है, इतने ज़्यादा प्राइसेस थे, ठीक है। अब क्या हुआ, क्वांटिटी की मात्रा मैंने थोड़ी और बढ़ा दी, क्वांटिटी की मात्रा बढ़ी तो क्या हुआ, प्राइसेस यहाँ आ गए, ठीक है, प्राइसेस यहाँ आ गए। फिर मैंने क्या किया, और अगर मैं क्वांटिटी और बढ़ा देती हूँ, ठीक है, यानी कि मात्रा और बढ़ जाती है, तो फिर प्राइसेस और भी कम हो जाते हैं, ठीक है। तो लॉ ऑफ जो डिमांड होता है प्राइसेस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जब एक चीज़ बढ़ती है तो दूसरी घटती है, उसी को इन्वर्सली प्रोपोर्शनल बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर प्राइस बढ़ रहा है, ठीक है, तो डिमांड क्या हो रही है, कम हो रही है। ये जो चीज़ है ना, ये लाइन जो है, ये ये लाइन, ये लाइन आपका डिमांड को शो करती है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, डिमांड क्या हो रहा है, यहाँ पे क्वांटिटी बढ़ती है, ठीक है। यहाँ पे जो आपका प्राइसेस हैं, क्वांटिटी कम है तो प्राइसेस ज़्यादा हैं, क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है तो प्राइसेस फिर कम हो जाते हैं। तो यही आपका law of demand है, ओके। इस वीडियो को पूरा देखना है, अदरवाइज इकोनॉमी समझ नहीं आएगी, क्योंकि कल से इन्फ्लेशन करेंगे, इन्फ्लेशन समझ में आएगा, ठीक है, तो आपको इन्फ्लेशन के साथ यानी कि मुद्रास्फीति जो है तो उसके साथ संबंध पता लगेगा आपका, ठीक है। तो देखते हैं आपका अभी हम देखेंगे law of supply. Law of supply में आपका क्या होगा? देखिए लॉ ऑफ supply में क्या होगा आपका, जैसे ही किसी चीज़ के प्राइस बढ़ेंगे तो लोगों को लगेगा कि ये चीज़ तो बहुत बिक रही है, हम इसी चीज़ का प्रोडक्शन स्टार्ट कर देते हैं, तो उस चीज़ का प्रोडक्शन आपका ज़्यादा हो जाएगा, उस चीज़ का उत्पादन ज़्यादा होगा। It means आपकी supply बढ़ रही है। इसका मतलब ये है, जिस तरीके से डिमांड, law of demand में क्या था कि अगर प्राइस बढ़ रहे थे तो डिमांड घट रही थी, लेकिन supply वाले केस में क्या हो रहा है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ रहे हैं तो क्या होता है, supply बढ़ने लगता है, लोग उसी चीज़ के पीछे भागने लगते हैं, उसी चीज़ की पैदावार करते हैं। फॉर एग्जांपल प्याज वाला एग्जांपल ले लेते हैं। नेक्स्ट टाइम जब लोग फसल उगाएंगे तो उनको लगेगा प्याज की काफ़ी कीमतें थी तो हम प्याज ही उगा देते हैं। तो इस तरीके से मार्केट में इक्विलिब्रियम बन जाता है, चीज़ों के दाम घटते बढ़ते रहते हैं, ठीक है। और ज़्यादा डेप्थ में जाने की हमें ज़रूरत नहीं है, इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन करने हैं हम हमें, ठीक है ना, तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। अभी ये वाला टॉपिक कंप्लीट आपका नहीं हुआ है, ठीक है, ये जस्ट एक बेसिक था ताकि आप नेक्स्ट वाले लेक्चर में जब थोड़ा सा हम करें तो आप कंफ्यूज ना हो। क्या होता है कि देखो आपका जैसे ये डिमांड वाली लाइन थी, ठीक है, तो डिमांड आपकी घट रही है, ओके, then supply आपकी बढ़ रही है, ओके। तो क्या हो रहा है, तो यहाँ पे एक पोजीशन ऐसी आ जाती है कि जहाँ पे ये दोनों एक पॉइंट पे मीट कर जाती हैं। ऐसी सिचुएशन को बोलते हैं इक्विलिब्रियम, यानी कि जहाँ पे आपका बैलेंस बन जाता है। लेकिन ऐसा एक्चुअल में बहुत रेयरली ही होता है, इवन होता ही नहीं है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हमेशा चलता रहता है, इसीलिए चीज़ों के दाम बढ़ते घटते रहते हैं, ओके। अभी जब आपको जो इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी वाला जो क्वेश्चन आया था वो कवर करना है इसी टॉपिक के बेसिस पर, तो आपको ये टॉपिक समझ में आना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब जो प्राइसेस वाली बात मैंने की थी, डिमांड वाली, बाकी सभी चीज़ों को मैं कांस्टेंट रख रही हूँ, स्थिर रख रही हूँ कि भैया आपकी इनकम उतनी ही है। अगर मान लो इनकम किसी की बहुत ज़्यादा है तो वो उस सिचुएशन में भी उस चीज़ को खरीदेगा। हम इनकम वाले फैक्टर को इग्नोर करते हुए चल रहे हैं, ठीक है, यानी कि कांस्टेंट रख रहे हैं उस चीज़ को, ओके। तो ये हमारा law of supply and law of demand की बात थी, ओके। और अगर कुछ नहीं समझ में आता है या फिर इस टॉपिक में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो रही है समझने में तो ज़रूर कमेंट करके बताएं, इसको और कोशिश करेंगे जब दूसरे टॉपिक इसके साथ कवर किए जाएंगे, ओके। तो एक बार पूर्ति का जो नियम था उसको मैं बता देती हूँ। जिस तरीके से मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ेंगे डिमांड क्या होगी, घटेगी, ठीक है, डिमांड घटेगी। लेकिन supply के केस में क्या होता है, जैसे जैसे प्राइस बढ़ेंगे supply भी बढ़ेगी, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें डायरेक्ट रिलेशनशिप है law of supply में, और law of demand में आपका इनवर्स रिलेशनशिप है, ओके, यानी कि उल्टा, ठीक है। तो यहीं पे ये लेक्चर ख़त्म करते हैं आपका। एंड आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको समझ में आया है कि नहीं, क्योंकि आगे बढ़ना तभी फ़ायदेमंद होगा जब आपको ये वाला टॉपिक समझ में आ जाएगा। इसी के बेस पर अब हम आगे आपका इन्फ्लेशन वगैरह पढ़ेंगे, ओके।
और उसी इन्फ्लेशन के बेसिस पर कुछ कर्व जो हैं आपके कई, जैसे फिलिप कर्व आता है और भी सारे लेफर कर्व आता है, कई सारे कर्व हैं, उनमें इन चीज़ों का यूज़ होगा। ओके, then कल मिलते हैं फिर से।